है गाई वेलकुम बैक तो चैनल टी एम वी और आप देख रहे हैं एक और नई वीडियो और यह इस बार जो है वह किसी ट्रेंड पर नहीं है बाट वी आर स्प्रेडिंग अवेर्नेस और ऐसे कुछ नए टॉपिक्स मिलते हैं जिन पर लगता है कि वीडियो बनाना बहुत ज ज़रूरी है तो फॉर्शार हम ऐसे टॉपिक्स ज़रूर करते हैं तो आज जो हम बात करने हैं वह कोरोना वाइरस जो कि चाइना की बीजिंग में फैल रहा है और कैसे फैल रहा है और क्या-क्या साइट इफेक्स हैं इसके या कैसे आप जो है वह प्रिवेंट कर सकते हैं इसके बारे में हम इंटेल में आज बात करने वाले हैं तो शुरू करते हैं अपनी इस वीडियो को बने रहे हैं हमारे साथ और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब टो चैनल हिट लाइक एंड डू प्रेस बैल आइकन तो जो भ वायरस को पर्टिकॉरली अइडेटिफाई किया गया था अल्मोस्त तीन सो से ज्यादा लोग हैं जो इस वायरस से इंफेक्टेड हो चुके हैं और जिन में से धुरुगटनावश छे लोग की जान भी जा चुकी है इसका नाम करोना वायरस कैसे रखा गया इसकी इमेज मैं यहाँ पर डाल दूँगा आप देख सकते हैं कि इसके आसपा जो है वो स्पाइक्स हैं वायरस के अराउंड जब इससे टेस्ट किया गया तो पता चला कि कुछ ऐसी सी इमेज बन क्या आई है पर जो है इसके आराउंड जो है वो स्पाइक्स है जिसकी वजसे इसका नाम यह रखा गया है और जो है वोस्ट कुछ कफ है तो इसका मतलब कि आप करोना वाइरस इंफेक्टिड है और जहां तक बात की जाए कि इससे क्यों हमें जो है वो थोड़ा प्रिकॉशन लेना चाहिए या फिर हमें क्यों जो है वो इसके तरफ ध्यान देना चाहिए सो कभी भी कोई भी नया वाइरस आता है अब हम सब लोग जानते हैं एन्वाइरमेंट जो है वो बहुत ही तेजी से जो है वो चेंज हो रहा है और रोज कुछ ना कुछ नया बनके आ जाता है सो हमारी बॉड़ी हर एक वाइरस से लड़ने के लिए तयार नहीं है that's why we need to take so many precautions और that's why we need to learn कि यह जो है वो कैसे हमारी बॉड़ी को एफेक्ट करेगा या क्या क्या सिम्टम हो सकते हैं सिम्टम मैंने आपको बता है majorly respiratory जो है वो system पर attack करता है और ज़रूरी नहीं है कि आपको हो और problem यह है कि हमारी body जो है वो कभी भी कोई भी एक नया वाइरस आता है तो उससे fight करने के लिए त्यार नहीं होती है उसे time लगता है हमारी immune system को time लगता है उस चीज से fight करने के ल और इंडिया में नहीं है coronavirus थैंक अब तक तो कोई ऐसा case नहीं आया है और hopes हो कि आगे भी in future हमें कोई case सुनने को ना मिले क्योंकि अभी हमारे पास कोई precautionary measures नहीं है and there are few more channels जो इसके बारे में awareness पहला रहे है तो prevention के तौर पर आप rigorously जो है वो अपने hand hygiene और hygiene का ध्यान रख कि coronavirus ही हो कोई और virus भी जो है वो आज के time पर spread बहुत जल्दी हो जाता है viruses already बहुत जादा strong हो चुके हैं जैसे जैसे हमारी body strong होती जारी है वैसे वैसे यह हमारा immune system strong होता रहे हैं वैसे ही viruses बगरा भी strong होते जा रहे हैं so hand wash जो है major prevention है हम लोग खाना माना खाते हैं या किससे hand shake करते हैं तो common viruses भी वहां से spread हो सकते हैं दूसरा if you identify someone who is suffering from this problem stay away from them and if you are feeling sick stay at your place and away from few people जहां पे आपके साथ साथ और किसी और को भी इस से या फिर common flu cold से जो है वो कोई problem ना हो या virus spread ना हो so that's all this is a short and simple video अभी डरनने की कोई जुरूद नहीं है इडिया में ऐसा कोई case नहीं आया है जब आएगा precautionary measure for sure आएंगे साथ साथ में and I hope आप लोग कोई वीडियो अच्छी लगी हो do hit like अगर ये वीडियो आप लोग को पसंद आई में बात चल रही है वो actually में है क्या so thank you for watching our channel we will see you on the another side with a new video take care